नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है टार्गेट वितने 30 में आसा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और कुरोना महमारी से कैसे बचाव करना है इसके परती सजग और जागरुख होंगे आज के इस एपसोड में हम BPSC previous year question papers में पिछले 28 वर्सों के दोरा नेशनल मोमेंट से जो प्रश्ण पुछे जा चुके हैं उन्हीं प्रश्णों पर हम चर्चा करेंगे इन प्रश्णों की जब चर्चा की जाएगी तो इस बात का पूरा ख्याल रखा जाएगा कि परतेक प्रश्ण को इतना विस्त्र धंग से चर्चा किया जाए उसके background को बताया जाए कुछ उससे जुड़े महत्मूर तफ्थे को बताया जाए ताकि आने वाले समय में जो भ और ये सुरू करते हैं आज का ये महत्मूर भाग मेरा नाम है नितिश कुमार इस समय बिहार और देश के विभिन छेत्र बार की समस्या का सामना कर रहे हैं, बार की स्थिती में लोगों को कई कठ जाएगा क championships करना पढ़ता है, इस स्थिती में लोगों को शमय रहते सुरच अच्छित जगह पर रखवा देना चाहिए और हर पल सजग और सतर्क रहना चाहिए क्योंकि भारतिय नेता केवल फोटो खिचवाना जानते हैं बार के छेत्र में आकर उसका कोई एस्थाई समधान नहीं जानना चाहते हैं तो इसलिए जरूरी है कि आप ही सजग और सतर्क र 26 जनवरी 1937 को अप्सन भी है आठ अगस्त 1942 को अप्सन सी है 21 अक्टूबर 1945 को और अप्सन डी है 18 फरवरी 1946 को जो रास विहारी बोस हैं उन्होंने टोक्यों में एक शमेलन का आयोन किया जिसमें भारतिय राश्टिय सेना यानि कि आजाद हिंद फोच के गठन का नेड़ा क फोच में प्रमुक रूप से भारतिय सैनिक थे जिन्होंने शिंगापूर के पतन के प्रश्चात जापानी सेनाओं के समच्छ आत्म समर्पड कर दिया था साथ जुलाई 1943 को रास बिहारी बोस ने आजाद हिंद फोच की कमान सुबास चंदर बोस को सौप दी 21 अक्टूबर 1943 को सुबास चंदर बोस ने सिंगापूर में सतंदर भारत के और स्थाई सरकार का गठन कर आजाद हिंद सरकार के निर्माड की घोषडा की तो 21 अक्टूबर 1943 को सुबास चंदर बोस ने सिंगापूर में सतंदर भारत के और स्थाई सरकार के गठन कर आजाद हिंद सरकार के निर्माड की घोषडा कर दी तो क्वेशन नमबर वन का सही उत्तर हो जाएगा सी 21 अक्टूबर 1943 को अगर प्रशना था कि इंडियन नेशनल आर्मी यानि कि आजाद हिंद फौज की अस्थापना किस वर्स हुई तो इसका सही उत्तर होता मार्च 1922 में रास विहारी बोस के नेतरूत में अगर प्रशना था कि आजाद हिंद फौज का पुनर गठन किसके द्वारा किया गया तो इसका सही उत्तर होता सुबास चंदर बोस ये भी प्रशना सकता है कि रास विहारी बोस ने आजाद हिंद फौज की कमान किसे सौपी और कब सौपी तो रास विहारी बोस ने सुबास चंद्र वोस ने सिंगापुर में अजाद हिंद सरकार के निर्मा की घोशड़ा कर दी थी तो कोश्चन नमबर वन का श्रही उत्तर हो जाएगा सी अगला प्रश्ट सोफ़े Greece empire 1980 में अजाद Harine फोज अस्तित्तो में आईए उप्सन एः जपान में आफसन भी है तत्कालिय बर्मा में आपशन सीसे सिंगापुर में और अफसन डी है तत्कालिय मलाया मिलाmont d जुन 1942 में रास विहारी बोस्त ने बैकांक में भारतिय स्वतंतता लिख का एक समेलन बुलाया बैकांक समेलन में सुवास्चंद्र बोस्त को जपान आने का निमंत्रण भेजा गया वे जुन जपान किराइधानी टोकियो पहुचे अगर बात की जाए यही अजाद हिंद फौज की अस्थापना का विचार किसके मन में सबसे पहले आया था तो अजाद हिंद फौज की पहले डिवीजन का गठन किया गया था और जुलाई उन्नीस सथा तालिस में सुवास्चंद्र बोस्त टोकियो से जो है सिंगापूर पहुचे जहां इन्हें आजाद हिंद फौज का स्रोच तेनापती घोसित कर दिया गया यानिकि सुप्रिम कमांडर घोसित कर दिया गया 21 अक्टूबर 1945 को सुवास्चंद्र बोस्त ने सौतंत्र भारत के अंत्रिम सरकार की गठन की यानिकि आजाद हिंद सरकार का गठन किया इन्होंने अगर बात की जाए कि सुवास्चंद्र बोस्त ने तुम मुझे खुंदो मैं तुम्हें आजादी दूँगा कनारा कब दिया तो जुलाई सुवास्चंद्र बोस्त जब सिंगापूर पहुंचे तो जब इन्हें आजाद हिंद फोज का स्रोच सेनापती घोसित कर दिया गया तो उसके बाद जब वे सैनिकों का आवान कर रहे थे तो उसी समय उन्होंने कहा कि तुम मुझे खुंदो मैं तुम्हें आजादी सुवास्चंद्र बोस्त ने 21 सक्टूबर 1943 को सिंगापूर में भारत की और एस्थाई सरकार की एस्थापना की तथा रंगून को मुख्याले बनाया गया तो यहां प्रस्ट था कि 1943 में आजाद हिंद फोज कहां अस्तित्यु में आई तो आप देख रहे हैं कि जुलाई सुवास्चंद्र बोस्त सिंगापूर पहुंचे हैं जहां इन्हें अजाद हिंद फोज का सरवच सेनापती घोशित किया जा रहा है और जिसके बाद जो है सुवास्चंद्र बोस्त पूज पुनर गठन करेंगे तो यहां प्रस्था उन्नीस सतित्यु में आई तो इसका स 19 अक्टूबर 1943 को सिंगापूर में भारत के अस्थाई की सरकार की अस्थापना की तथा रंगुन को मुख्याले बनाया जो यह सरकार की अस्थापना सुवाश चंदर बोस द्वारा की गई उसे आजाद हिंद सरकार के नाम से जाना गया जर्मी तथा जपान ने इस और 1947 में जपान ने अंडमान और निकोबार द्वीप सुवाश चंदर बोस को सौब दिये सुवाश चंदर बोस ने इनका नाम करमस शहीद द्वीप और शौराज द्वीप रखा अप्रेल 1944 में भारत की मुख्य भूमी पर अजाद हिंद फोज द्वारा सौर पर्थाम मोई र इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी 1945 में आजाद हिंद फोज के सिपाईयों ने आत्म समर्पन कर दिया इसके पश्चात सरकार द्वारा इन पर लाल कीले में मुकदमा चलाये जाने का फैसला लिया गया बचाव पच्च के वकिलों में भुलावाई देसाई परमुक थे सरकार ने लाल कीले में चले संचिप्त मुकदमे के तहत अजाद हिंद फोज के सिपाईयों को जिसमें सामी थे गुरुबक सिंग, धिलो, प्रेम कुमार शहगल, सहनुआज खाको फांसी की सजा दी सरकार के इस नेड़े के व्रियूद वापक जन विरोद के कारण विवस होकर वैसराय ने अपने बिसे साधिकारों का परियोग कर इन कैदियों को माफी दे दी तो अजाद हिंद फोज से समन्दित जितने भी महतमुर तक थे उसको हम लोग विस्तरित जान चुके हैं तो आगे आप बढ़ेंगे अगला प्रश्ट इंडियन नेशनल आर्मी जिसको प्रचलित रूप से आजाद हिंद फोज के नाम से भी जाना जाता है या किसके दिमाग की उपज थी और किसने इसकी अस्थापना की ऐफिन ए है सुबाश चंदर बोस ऑप्शन भी है डाक्टर मोहन सिंग यानी की कैप्टन मोहन सिंग अप्शन सी है चंदर शेखर और अप्शन बी है भगत सिंग इसके पहले प्रश्ण में हम यह डिस्कस कर चुके हैं कि आजाद हिंद फोज की अस्थापना का बिचार सौर प्रथम कैप्टेन मोहन सिंग के मन में आया था बिचने की भारतीय सेना में अफसर थे। जब ब्रिटिश सेना पिछे हट रही थी तो मोहन सिंग यपानियों के साथ हो गए। जब भारतिय यूद बंदियों को मोहन सिंग को सौप दिया तो उन्वे से ही लोगों को चुन-चुन कर आजाद हिंद फोज में सामें करने लगे और सितंबर 1922 में आजाद हिंद फौज के पहले डिवीजन का गठन उन्होंने किया तो इंडियन नेशनल आर्मी जिसको प्रचलित रूप से आजाद हिंद फौज के नाम से भी जाना जाता है यह किसके दिमाग की उपज थी और इसकी स्थापना किस ने की तो डाक्टर मोहन सिंग के दिमाग की उपज थी तो कुश्चन नमबर तीन का सही उत्तर हो जाएगा बी अगर प्रश्ण उठता कि इंडियन नेशनल आर्मी जिसको प्रचलित रूप में आजाद हिंद फौज के नाम से जाना जाता है लेकिन यहां मुल रूप से बात की जा रहे है कि इंडियन नेशनल आर्मी की जुरूआ का किस के मन में आया तो इसका सही उत्तर हो ज apple अगला प्रश्ट सचीदा नंद सिनह किसके साथ जुड़े थे अप्शन ए है भारत छोड़ो अंदोलन अप्शन बी है डांडी मार्च अप्शन सी है स्वविने अमध्यां अंदोलन अप्शन डी है इनमें से किसी के साथ नहीं सचीदा नंद सिनह का संबंद विहार से था वे किसी आंदोलन से नहीं जुड़े थे इन्हें सम्मिधान सभा के प्रथम अधिवेशन यानि की उद्गातन अधिवेशन यानि की 9 दिसंबर 1946 को सर्वसंमती से बुजुर्ग होने के कारण समिधान सभा में इन्हें और अस्था अध्यक्ष चुना गया था इसके बाद 11 दिसंबर 1946 को इन्हें और अस्थाई अध्यक्ष के तौर से हटा दिया गया और डाक्टर राजेंद्र परशाद को अस्थाई अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति की गई तो चोथा प्रस्था सचीदानंद सिनहा किसके साथ जुड थे तो कोश्चन नमबर चार का सही उत्तर हो जाएगा डी अगला प्रस्थ अखिल भारतिय भारवार्वार्ट ब्लोग की स्थापना के लिए सुवाश चंद्रबोस से कौन जुड़े और इंडियन नेशनल आर्मी अंदोलन के साथ भी जुड़े रहे अप्शन ए है जैप नरायप प्रसाद और अप्शन ई है इन में से कोई नहीं या इन में से एक से अधीक जो सिल्भत्र याजी जी है यह बिहार के एक सोतंत्रता सेनानी थे जो महात्मा गाधी और सुवाश चंद्रबोस के साथ लंबे समय तक जुड़े रहे याजी सिल्भत्र याजी अखिल भार्तिय फरवाट बॉलाग की अस्थापना के लिए सुवाश चंद्रबोस से जुड़े और इंडियन नेशनल आर्मी अंदोलन के साथ भी जुड़े रहे यानि की अजाध हिंद खोज द्वारा जो अंदोलन चलाय जा रहा था जी अजादी का उसके साथ भी जुड़े तो सिल्वद्र याजी का संबन्ध कहां से था बिहार के यह एक 173 से नहीं थे इसलिए इनका संबन्ध सिल्वद्र याजी का सहा बिहार से ऊप स्चैन नंबर 5 का सही उत्तर हो जाएंगा C. सिल्वत्र या जी अगला प्रश सुमेलित करिए option A है बारदोली option B है चौरी चौरा option C है यरवदा option D है नोवा खुली हम लोग नोवा खुली के बारे में भी पढ़ चुके हैं कि आजादी के समय जब भारत का बिभाजन हो रही थी तो नोवा खुली में भैंकर दंगे हुए थे तो यहाँ सुमेलित करना है कुछ जो अस्थान है फьमस भारतिय इतिहास में भारतिय सोतंतरता आंदोलन की इतिहास में यह फेमस अस्थान है जहां से सत्याग्रह की सुरुवात होई या अंदोलो निया या किसी परकार की घटना यहां पे हुई थी तो नुवाखोली की अगर बात करें तो नुवाखोली का मिलान हम कर सकते हैं पच्छिम मंगाल से क्योंकि नुआ खुली जगह जो है यह पच्छिम मंगाल में इस्तित है आजादी के समय यहां भेंकर दंगे हुए थे वर्तमान में यह जगह पच्छिम मंगाल में न होकर यह जगह जो है बंगला देश में इस्तित है अगर यर्वदा जेल की बात की जाए तो यर्वदा जे ये यरवदा जेल महराष्ट में है तो सी का हम वन नमबर मिला देंगे और चौरी चौरा जो जगह है वो उत्तर प्रदेश में है आपको याद होगा कि 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा ने हिंसक घटना होई थी जिसमें 22 पुलिस कर्मी जो है जला दिये गए थे करांती कारियों द्वारा तो चौरी चौरा का समन्द कहा है उत्तर प्रदेश के गुरकपूर जीले के करीब ये इस्तित है नजदिक चौरी चौरा जगह यहां 5 फरवरी 1922 को असायोग अंदोलन के दोरान घटना होई थी जिसमें 22 पुलिस कर्मियों को थाने में फूप दिया गया था भा गुजरात से है जिससे कौन जुड़ा हुआ है इससे जुड़े हुए है सरदार बल्लब भाई पटेल यहां किसान अंदोलन हुआ था किसान सत्यागरा हुआ था तो आप देख रहे हैं कि बारदोली का संबंध गुजरात से है तो कुट यहां मिलाना है तो आप देख रहे हैं एक संबंध दो से है बी का संबंध फोर से है तो एका संबंध दो से बी का फोर से और शी का संबंध जो है वन से है तो सी का संबंध वन से और डी का संबंध किस से है थ्री यानि कि पच्छी मंगाल से तो कोश्चन नमबर छह का सही उत्तर हो जाएगा सी अगला प्रश्ट कर दो कैबिनेट मिशन भारत कब आया अप्शन ए है फरवरी 1922 ऑप्शन भी है मार्च 1922 ऑप्शन सी है अप्रेल 1922 ऑप्शन डी है मई 1922 और अप्शन ए है इन में से कोई नहीं या इन में से एक से अधीक कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को दिल्ली आया था इसके अध्यक्ष लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे जो ततकालिन भारतिय सचिव थे और अन ने जो सदस से इसमें सामिल थे उनका नाम है एस्टैड फोर्ड क्रीप्स जो बोर्ड ऑफ ट्रेड का ब्रिटेन में अध्यक्ष थे और एवी अलग्जेंडर ब्रिटेन के नौशेना मंत्री थे तो यहां पर प्रशन यह भी बन सकता है कि कैबिनेट मिशन भारत थे कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किस ने की तो लॉड पैथिक लॉरेंस ने की थी जो ततकालिन भारतिय सचीव थे प्रशन यह भी उठ सकता है कि एस्टैंड फोर्ड क्रीप्स जो होगा थे वह किसके अध्यक्ष थे तो बोर्ड ऑफ ट्रेड के अध्यक्ष थे और य कि इन में से कोई नहीं क्योंकि कैबिनेट मिशन भारत में 24 मार्च 1946 को दिल्ली आया था अगला प्रश्ट कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गईorson ने है लाड एतली ओफन עफं सी है कलिमेंट इटली सर पी लॉरयेंस Cabinet Mission की अध्यक्सता हम लोग पढ़ चुके हैं कि Lord Pethic Lawrence ने की थी जो तदकालिन भारती असचीव थे और इसमें कुल तिन सदस्थे Pethic Lawrence को लेते हुए इसमें अन्य जो सदस्थे Pethic Lawrence के अलावा वह थे Standard for Crips और A.B. Alexander Cabinet Mission की अध्यक्सता यहां प्रस्था किसके द्वारा की गई तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पैथिक लॉरेंस सर पी लॉरेंस एक फरवरी 1946 को भारत सचीव लाड़ पैथिक लॉरेंस ने भारत में सम्मेधानिक सुधारों के लिए एक सिष्ट मंडल भेजने का निर्णे किया था कैबिनेट मिशन नामक या सिष्ट मंडल 24 मार्च 1946 को दिल्ली पहुचा था तो कैबिनेट मिशन के अध्यक्सता किसके द्वारा की गई सर पी लॉरेंस यानि कि सर पैथिक लॉरेंस के द्वारा जो ततकालिन भारतियस सचीव थे अगला प्रश्ट इन में से कौन कैबिनेट मिशन के सदस्त नहीं थे और आप जानते हैं कि कैबिनेट मिशन में कुल तीन सदस्त थे कौन कौन सदस्त थे पैथिक लॉरेंस थे जो ततकालिन समय में भारतियस सचीव थे एश्टेंडर्ड फोर कृफ्स थे जो बोर्ड ऑफ ट्रेड के जो है ब्रिटेन में अधेक्स थे ए भी अध्लेट ब्रेटन ततकालिन नौशेना मंत्री थे तो लाड़ बेवल जो था उस समय भारत का जो है गवर्नर था तो लाड़ बेवल के शमय में जो है कैबिनेट जाएगा बी क्या हो जाएगा लाड बेवल यह पुछा जा चुका है काफी इंपोटेंट है अगला प्रस्ट वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिसनवा लाड बेवल दोनों से वरताएं की आपसन ए है अबूल कलाम आजाद आपसन भी है जोहरलाल लेहरू आपसन सी है जेवी क्रिपलानी आपसन डजी है सी राज गोपल चारी तो अबूल कलाम अजाद जिस समय क्रिप्ष मिशन भारत आया था और लाड़ वेवल जो है आप जानते हैं कि 1946 तक रहा भारत का वैसराई जिस समय क्रिप्ष मिशन भारत आया था उस समय भारती अराष्टिय कांग्रेस के जो अध्यक्स थे वो अबूल कलाम अजाब थे इन्होंने ही क्रिप्स मिसन से भी वरताएं की और लाड वेवल दोनों से वरताएं की थी तो question number 10 का सही उत्तर हो जाएगा अगर बात करें कि अबुल कलाम जो अजाद जी हैं ये कब से कब तक कांग्रेश के अध्यक्ष रहे तो मौलाना अबुल कलाम जाद को 1940 में रामगड में जो अधिवेशन हुआ कांग्रेश का उसी में जो है इनको अध्यक्ष के रूप में नियुक्ती की गई और ये जो है अक्टूबर 1946 तब भारतिय राष्टिय कांग्रेश के अध्यक्ष रहे और इनके नाम भारतिय राष्टिय कांग्रेश का अध्यक्ष रहने का सबसे लंबा रिकॉर्ड है यानि कि सबसे लंबे समय तक भारतिय राष्टिय कॉंग्रेश के अधेक्ष कौन रहे अगर प्रश्ण पुछा जाए तो इसका सही उतर होगा मौलाना अबुल कलाम अजाद लगतार 6 वर्सों तक लगभग ये इंडियन नेशनल कॉंग्रेश के अधेक्ष बने रहे अगर ब और सबसे खास बात याद रखने वाला यह है कि जो फैजपूर का 1937 का कंग्रेश अधिवेशन हुआ था इसकी अधेक्सता जोहरला लहरू ने की थी और यह भारतिय राष्टिय कंग्रेश के इतिहास में पहला अधिवेशन था जो गाउं में संपन हुआ था तो यह भी प पहला अधिवेशन था जो गाउं में हुआ तो कोश्चन नंबर टेन का शही उतर हो जाएगा ए अगला प्रश अंग्रेजो द्वारा भारतियों को 1947 में सता हस्तांत्रित किये जाने के समय कांग्रेश अध्यक्ष कौन था अप्शन है जोहरला लहरू अप्शन बी है राज अंग्रेजो द्वारा भारतियों को हस्तांत्रित किया जा रहा था तो उस समय जेवी क्रिपलानी जो है भारतिय राष्टिय कंग्रेश के अध्यक्ष थे अगर प्रशन आपसे पूछा जाए कि जेवी क्रिपलानी को भारतिय राष्टिय कंग्रेश का अध्यक्ष कब बना कि भारत आजाद जब हो रहा था तो उस समय भी जो है जेवी क्रेपलानी ही अध्यक्षपद पर बने रहे और 1947 में जब भारत को आजादी मिल गई तो अध्यक्षपद का जो पद है वह राजेंद परशाद को दिया गया दिल्ली अधिवेशन में तो कोश्चन नमर 11 का श्रह इत्तर हो जाएगा डी अंग्रेजों द्वारा जब भारतियों को 1947 में सता हस्ता अंत्रित किया जा रहा था तो उसमय कांग्रेश का देख्ष जेवी क्रेपलानी थे अगला प्रश्ट सन 1947 के भारतियों राष्टियों कांग्रेश के दिल्ली अधिवेशन की अधिख्षता किस ने की अफसने है जेवी क्रेपलानी अफसन बी है राजेंद परशाद अफसन सी है अबूल कलाम अजाद अफसन डी है जोहरला नहरू सन 1947 अगर यहां पे मेरठ अधिवेशन कर दिय जाता 1947 के मेरठ अधिवेशन तो उसका सही उत्तर होता जेवी क्रेपलानी और जब भारत अजाद हो गया पंद्रह अगस्त उनिस साहे तालिस को यानि कि भारतियों को सता सौंप दी गई ब्रिटिश सरकार गवरा तो उसके बाद दिल्ली अधिवेशन हुआ कांग्रेश का 1947 में ही और इसकी अध्यक्सता जो है डाक्टर राजयंद प्रशाद ने की थी तो क्ष्ण था चन उनिस साहे तालिस के भारतियों राश्टियों के दिली अधिवेशन की अधिवेशन की तो इसका सही उत्तर होता जेवी किरपलानी अगला प्रश्ण नागरिक शेवाओं के लिए परतियोगी परिक्षा प्रणाली को सिधान्त स्विकार किया गया option A है 1823 issue में, option B है 1833 issue में, option C है 1858 issue में, option D है 1882 issue में नागरिक शेवाओं के लिए परतियोगी परिक्षाओं की शुरुवात स्वरप्रताम 1833 के Charter Act में की गई थी इसमें यह ब्यवस्ता की गई थी कि नियंतरन बोर्ड और उसके जो अन्य अफीसर्स हैं, उनका वेतन सरकार फिक्ष्ट करेगी और धन जो है उनको वेतन के रूप में कंपनी देगी इसी एक्ट के द्वारा डायरेक्टरों की संख्या जो है 24 से घटा कर अठारे कर दी गई इसमें 6 जो है क्राउन द्वारा मनोनित किये जाने थे और अन्य जो नियुक्तियां थी अब परतियोगी परिक्षाओं द्वारा की जानी लगी थी जिसमें किसी परकार का भेदभाव नहीं था जाती धर्म उत्यादी के अधार थे तो नागरिक सेंवाओं के लिए परतियोगी परिक्षा प्रणाली यानि कि कम्टेशन का जो एक्जाम है कम्टेटिव एक्जाम्स की सुरुवात सिधान्तर स्विकार किया गया था तो एक्ट के द्वारा अगला प्रश्ट निमांकित में से किस अधिनियम के तहत लाड करना वालिश को अपनी कॉंसिल के फैंसलों को रद करने का अधिकार मिला था अप्शनी है रेगुलेटिंग एक्ट 17-73 में पारिक हुआ था आप जानते हैं ऑप्शन भी है 17-86 का एक्ट ऑप्शन सी है 17-73 का चार्टर एक्ट ऑप्शन डी है 18-13 का चार्टर एक्ट लाड करना वालिश गवर्णर जनरल तथा मुक्य सेनापती दोनों की सक्तिया लेना चाहता था 17-86 के एक्ट का अंसार इसे स्वयकार कर लिया गया यानि कि अब मुक्य सेनापती और गवर्णर जनरल दोनों की सक्तिया जो है लाड करना वालिश में निहित हो गई विशेस अवस्था में उसे अपने परिशत के निर्णयों को रद करने का भी अधिकार दे दिया गया परिशत के निर्णयों को रद करने तथा अपने निर्णयों को लागू करने का अधिकार भी गवर्णर जनरल को दिया गया था 1786 के एक्ट के द्वारा तो कोश्चन नमबर 14 का सही उत्तर हो जाएगा बी 1786 के एक्ट द्वारा अगला प्रश्ट भारत सरकार अधिनियम 1935 ने समाप की सबसे पहले इस प्रश्ट को सौल करने से पहले हम यह जान लेना जरूरी है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 का इतिहास क्या है और इसमें क्या-क्या फ्रावधान थे तो साइमन कमिशन जो है आप जानते हैं कि भारत में 1928 में था तीन फरवरी 1928 को मुंबई पहुंचा था और गोलमे समेलन तीन हुए थे 1930 31 और 32 में इनहीं साइमन कमिशन की रिपोर्ट पर जो है चार्का करने के लिए गोलमे समेलन बुलाए गया था और गोलमे समेलन जो निसकर्ष निकला था उसी के आधार पर भारत सार अधनियम यानि की इंडियन गोवर्मेंट एक्ट 1935 बना और प्रश्ण उड़ता है कि 1935 के एक्ट में क्या पुरावधान थे तो 1935 के द्वारा भारत में पहली बार शंगहात्मक शरकार की अस्थापना का प्रयास किया गया जिसमें ब्रिटिस भारत के प्रांत तथा जो दे थी कि प्रांतिय अस्तर पर द्वेद्शासन को शमाप्त कर दिया गया और केंद्र अस्तर पर केंद्रिय शरकार के अस्तर पर द्वेद्शासन परणाली की स्थापना की गई और द्वेद्शासन परणाली में जो विसय होते थे कानून बनाने वाले उसको दो भागों में बटा गया एक जो है आरक्षिछ भी से था वह आपका जणरल की सक्थियां उस पे जादा लागवाछ कृती थी और जो हुसते जो है ज़ो विधान मंदल हुआ करता था उसकी सक्तियां काम करती थी उसके उसको जादा दिकार प्राप् थे तो इसके दूरा पहले जो प्रक्रांत में द्वैद शासन था उसको समप्ट कर दिया गया भारत की और जब उस्ञूर्ट चब बात है कि प्रांतिय स्वएधत怎麼 कि प्रकार होगी वहाँ से गवर्णर जन्रल की पाँर्ट ही वह सब्सक्राइब भारत की हम लोग बात कर चुके हैं कि इस एक्ट में प्रवधान किया था कि जो बिटिश प्रांथ हैं बिटिश भारतिय प्रांथ और देशी रियास्ते उनको मिला कर जो है अगला प्रश्ट अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किशने शुरू किया था अप्सन ए है रामनाथ पूरी अप्सन बी है जिडी कुमार अप्सन सी ये लाला हर्दया लाल अप्सन डी है तारकनाथ दास अमिर्का में एक जगह है बैंकुवर यहीं पे फ्री हिंदुस्तान अखबार की शुरुआत तारक नात दास ने किया था इसके माध्यम से वे समाजिक सुधारों से संबंधित आवाज उठाते थे और वर्ष 1910 में भारतिय सेना से अंग्रेजों के खिलाब विद्रोह का आववान जो है इस अकवार से किया गया था तो अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अकवार किस ने सुरू किया था तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तारक नात दास कोश्चन नमबर 16 का सही उत्तर हो जाएगा डी अगला प्रश्ट इंडियन अन्रेष्ट को लेखक कौन था अप्सन ए है दादावाई नरोजी अप्सन बी है एनी बशेंट अप्सन सी है लाला लाजपत राय अप्सन डी है वेलेंटाइन सिरोल इंडियन अन्रेष्ट का लेखक वेलेंटाइन सिरोल थे इन्होंने ही बाल गंगा धर तिलक को भारत में असान्ती का जनक यानि कि इंडियन अन्रेष्ट का जनक इन्होंने बाल गंगा धर तिलक को कहा था तिलक ने इस पर वेलेंटाइन सिरोल के खिलाप मनहानी का मुकदमा दर्ज किया था तो इंडियन अन्रेश्ट का लेखा कौन था वेलेंटाइन सिरोल तो कोश्चन अबर 17 का शाही उत्तर हो जाएगा डी अगला प्रश्ट उपनियास दुरगेश नंदनी के लेखा कौन थे? अप्शन ए है रविंदरनाष टैगोर अप्शन बी है तारकनाथ गंगो पाधाय अप्शन सी है स्वमण कुमारी Option D है बकीम चंद्र चतरदी दुर्गेश नंदरी जो उपनियास था उसके लेखक बकीम चंद्र चतरदी थे 1865 इस्यू में यह उपनियास लिखा गया था और यह 1865 इस्यू में लिखा गया उनके द्वारा पहला उपनियास था इसके अंत्रीक्त उन्होंने अनंदमट, राज सिंग, विप्र, विक्ष जैसे उपनियास लिखकर बंगला साहित को एक नई दिसा दी अनंदमट से आप परचित होंगे इसी में जो है सौर पृथाम भारत का जो राष्टिय गीत है बंदे मात्रम उसको इसी में लिखा गया था और यहीं से जो है राष्टिय गीत भारत का लिया गया है अनंदमट, अनंदमट किसकी रचना है बकीम चंद, चटर जी की, दुर्गेस नंदनी किसकी रचना है बकीम चंद, चट और की है तो कोश्चन नमर अठारा का सही उत्तर हो जाएगा डी अगला प्रश्ट कि निम्न लिखित में से किस अख़वार का प्रकाशन पटना से होता था अपसने हैं इंडियन नेशन अपसन भी है पंजाब केश्री अपसन सी है प्रभाकर और अपसन डी है डॉन वर्श 1931 में दर्भंगा के महराज कामेश्वर शिंग ने इंडियन नेशन की शुरुआत की थी तो यहां प्रश्ट था कि निम्न लिखित में से किस अख़वार का प्रकाशन पटना से होता था तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए इंडियन नेशन यह अपबार जो है दर्भ इसक अगला प्रश्ट तो 1908 इस्व में बाल गंसंदर तिलक को कितने detention की सaces की ऑफशन भी है च्छाई स्य सब्सकरी और अप्वर्स स्थ Domë not 1908 हिस्वी में तिलक को सरकार के खिलाप भड़काने वाले लेख लिखने के लिए गिरफतार कर लिया गया था और उनके खिलाप राजद्रो का मुगदमा दायर किया जूरी के दो सदस्य जो भारती थे उन्होंने असहमती बैक्त किया तिलक को जब जजमेंट दिया रहा था तिलक की खिलाप लेकिन इसके बावजूद तिलक को अपराधी ठाराये गया और 6 वर्ष की सजा सुनाई गई और इन्हें बर्मा के जेल रंगून भेज़ दिया गया बाल गंगतर तिलक को बर्मा के मांडले जेल में भेज दिया गया रंगुन नहीं बर्मा के मांडले जिल में तो कोश्चन नमबर 20 का सही उत्तर हो जाएगा भी 6 वर्सकी तो दोस्तो ये रहा आज का महत्पुन भाग आसा करता हूँ कि आपको इस एपसोड के माध्यम से जो 20 प्रश्ण डिसकस किये गए हैं पुरी ब्याख्या के साथ उससे काफी लाब हो रहा होगा और आने वाले समय में किसी भी राज्य के आयोग द्वारा जो भी परिक्षाएं आयोजित की जाएंगे उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी ऐसे एपसोड से चाहूंगा इजाज़त लेकिन इजाज़त लेने से पहले यदि अभी तक आपने टार्गेट वित नितिसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं किसी रुकाउट के आपके लिए वीडियो लाता रहूँ दीजे इजाज़त नमस्कार सुब इदा मिलते हैं कब